दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप whatsapp के डिलीटेड डेटा को रिकवर कर सकते हो, यानी whatsapp के deleted chat, message, photo, videos को आप कैसे दोबारा से वापस ला सकते हो। क्योंकि दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि हमारा जो whatsapp chat होता है वो गलती से डिलीट हो जाता है, message गलती से डिलीट हो जाता है, फोटो वीडियोज डिलीट हो जाते हैं और हम काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं, डिलीटेड डेटा को रिकवर नहीं कर पाते। आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल जेन्युइन तरीका बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप अपने whatsapp data को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। अगर आपका whatsapp delete हो गया है, फोन रीसेट हो गया है, फॉर्मेट हो गया है, आपका डेटा डिलीट हो गया है, तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप whatsapp के डिलीटेड डेटा को रिकवर कर सकते हो, यानी whatsapp के deleted chat, message, photo, video को आप कैसे दोबारा से वापस ला सकते हो। बिल्कुल जेन्युइन तरीका बताऊंगा, ठीक है। देखो एक चीज मैं आपको पहले ही बता दूं दोस्तों, अगर आप whatsapp का चैट बैकअप क्रिएट कभी नहीं करते हो दोस्तों, आप कुछ भी कर लो, आप कितना भी हाथ पैर मार लो, आप डिलीटेड डेटा को रिकवर नहीं कर पाओगे, डिलीटेड डेटा को दोबारा से वापस नहीं ला पाओगे। मान लो कि आपका चैट डिलीट हो गया है, फोटो वीडियो डिलीट हो गया है, आपने डिलीट होने से पहले कभी भी बैकअप क्रिएट नहीं किया है, दोस्तों आप कभी भी डिलीटेड डेटा को रिकवर नहीं कर पाओगे, ठीक है, कभी भी वापस नहीं आएगा। सिंपल सी चीज बता रहा हूं, क्योंकि दोस्तों इसीलिए whatsapp के अंदर बैकअप का फीचर मिलता है, लाइफ टाइम तक के लिए सेव करने का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आप अपने चैट्स को, डेटा को लाइफ टाइम तक के लिए सेव कर सकते हो चैट फीचर को यूज करके, ठीक है। तो कैसे आपको वापस लाना है, कैसे आपको बैकअप करना है, चलिए मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं। ओके, आप यहां पर ये काफी सारे चैट्स देख सकते हो, ठीक है, काफी सारे मैसेज देख सकते हो, फोटो वीडियो देख सकते हो, ठीक है, आप काफी सारे चैट्स देख सकते हो। सिंपली थ्री डॉट पर टैप करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है, ठीक है, सेटिंग्स को ओपन करना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट्स, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप का, ठीक है, आपको चैट बैकअप का ऑप्शन मिलेगा। यहीं से चैट का बैकअप क्रिएट किया जाता है, लाइफ टाइम तक के लिए चैट को, मैसेज को, फोटो को, वीडियो को सेव किया जाता है, ठीक है। जब आप चैट बैकअप को ओपन करोगे आपको यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, ठीक है, काफी सारे ऑप्शन आपको शो होंगे। देखो यहां पर आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है, अपने जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है, ठीक है।
इसके बाद आपको यहां पर फ्रीक्वेंसी का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है। दोस्तों आपको इसके अंदर चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, नेवर को छोड़ दें तो यहां पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे। Only when I tap backup, यानी आपका जो बैकअप है वो कब क्रिएट होना चाहिए आप उसकी सेटिंग कर सकते हो, ठीक है। जब आप only when I tap backup पर टिक कर दोगे, जब आप बैकअप पर टैप करोगे तभी आपका बैकअप क्रिएट होगा, ठीक है। आप मैनुअल बैकअप को क्रिएट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर डेली का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप डेली पर टिक कर दोगे ऑटोमेटिक डेली आपका बैकअप क्रिएट होगा। वीकली करोगे हफ्ते में एक बार ऑटोमेटिक बैकअप क्रिएट होगा। मंथली करोगे महीने में एक बार ऑटोमेटिक बैकअप क्रिएट होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप बैकअप की सेटिंग कर सकते हो। बैकअप लेना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कभी भी बैकअप नहीं करते हो, ठीक है, अगर आप अपने चैट का बैकअप नहीं लेते हो दोस्तों, अगर चैट डिलीट हो जाता है, आप कुछ भी कर लो चैट वापस नहीं आएगा, ठीक है। इसीलिए ऑप्शन दिया जाता है चैट बैकअप का। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर इंक्लूड वीडियोज का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप वीडियो को भी ऐड करना चाहते हो, वीडियो का भी बैकअप क्रिएट करना चाहते हो, तो दोस्तों आपको इस सेटिंग को ऑन करना है, ठीक है। अब कैसे आपको बैकअप करना है, ठीक है, यहां पर आपको जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करना है, इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। हम क्या करेंगे, अभी मैनुअल बैकअप क्रिएट करेंगे। मैं आपको यह बताना चाह रहा हूं कि आखिर ये कैसे काम करते हैं, कैसे आप बैकअप के बाद डिलीटेड डेटा को रिकवर कर सकते हो। ओके, तो दोस्तों यहां पर ऑलरेडी जीमेल अकाउंट सेलेक्ट है, ठीक है। हम फ्रीक्वेंसी पर टैप करते हैं और यहां पर only when I tap backup पर टिक है, ठीक है। अब हम बैकअप पर टैप करेंगे, इस पर टैप करेंगे, हमारा जो बैकअप है वो क्रिएट होगा। ओके, बैकअप पर आपको फिर से टैप करना है। अब आप यहां पर देख सकते हो प्रिपेयरिंग हो रहा है, ठीक है, अपलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। इस तरह दोस्तों आप मैनुअल बैकअप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप मैनुअल क्रिएट नहीं करना चाहते हो तो दोस्तों आपको फ्रीक्वेंसी पर टैप करके ऑटोमेटिक की सेटिंग कर लेना है, ठीक है। ऑटोमेटिक आपका बैकअप क्रिएट होता रहेगा, यानी जीमेल अकाउंट के अंदर आपका जो चैट, message, फोटो, वीडियो है वो हमेशा सेव होता रहेगा, ठीक है। इन फ्यूचर कभी आपका डेटा डिलीट होगा दोस्तों आप बहुत ही आसानी से उसको रिकवर कर पाओगे, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हो पचास एम बी का डेटा है, ठीक है, बैकअप जो है वो क्रिएट हो चुका है। अब अगर हमारा जो चैट है, मैसेज है, फोटो, वीडियो है वो डिलीट हो जाता है दोस्तों, हम बहुत ही आसानी से उसको रिकवर कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, आप यहां पर देख सकते हो काफी सारे चैट्स हैं, फोटोज, वीडियोज हैं, ठीक है। हम सब कुछ डिलीट कर देते हैं, यहां से क्लियर चैट कर देते हैं, ठीक है। आप देखो पूरी तरह से क्लीन हो गया है, ठीक है। हम इस तरह भी डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों हमने चैट्स को डिलीट कर दिया, ठीक है। अब कैसे इसको रिकवर करना है, कैसे दोबारा से वापस लाना है, देखो आपको एक और चीज़ चेक करना है। आपके फ़ोन में होगा ड्राइव, ठीक है, गूगल ड्राइव। आपको ड्राइव को सर्च करना है और अपने बैकअप को देखना है, ठीक है, कि बैकअप क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है। आपको इस चीज़ को ज़रूर चेक करना है। आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, सेम उसी जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है, थ्री लाइन पर टैप करना है, यहाँ पर आपको बैकअप का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। जब आप इस पर टैप करोगे, अगर आपका बैकअप क्रिएट हुआ होगा, ठीक है, तो यहाँ पर शो हो जाएगा। आप देख सकते हो जो बैकअप हमने अभी क्रिएट किया है, ठीक है, जो बैकअप हमने अभी बनाया है, ठीक है, वो यहाँ पर शो हो रहा है। यानी हमारा जो बैकअप है वो हंड्रेड परसेंट क्रिएट हुआ है। काफ़ी सारे लोग बैकअप क्रिएट करते नहीं हैं और आगे का प्रोसेस फॉलो करते हैं, जिससे जो करंट, जो अभी का चैट है वो भी डिलीट हो जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बैकअप चेक कर लेना है, अगर बैकअप शो हो तभी आपको प्रोसेस को फॉलो करना है, ठीक है, अन्यथा प्रोसेस को फॉलो नहीं करना है। अब आपको whatsapp को डिलीट कर देना है। आप चाहो तो whatsapp का क्लियर डेटा कर सकते हो या whatsapp को डिलीट कर सकते हो, ठीक है। हम whatsapp को ही डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने whatsapp को डिलीट कर दिया, ठीक है। प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, फिर से whatsapp को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। हमने whatsapp को फिर से इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। आप देख सकते हो इंस्टॉल होने वाला है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो हमारा जो whatsapp है वो इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब हम ओपन करते हैं, लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है, एरो पर टैप करना है, एग्री एंड कंटिन्यू करना है, ठीक है, अलाउ करना है। अब आपको सेम मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है, आपको सेम मोबाइल नंबर डाल देना है। तो दोस्तों हमने मोबाइल नंबर डाल दिया, ठीक है। नेक्स्ट पर टैप करना है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, ठीक है। आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा, ओ टी पी से आपको वेरीफाई करना है। आपको ओके पर टैप करना है, वेरीफाई अनदर वे पर टैप करना है, सेंड एस एम एस करना है, ठीक है। आपके नंबर पर ओ टी पी आ जाएगा। आप देख सकते हो वेरीफाइंग कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर टैप करना है, अलाउ करना है।
अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, restore from backup, transfer from old phone. आपको पहले वाले पर टिक करना है, ठीक है, कंटिन्यू पर टैप करना है, आपको कभी भी स्किप नहीं करना है, इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो बैकअप हमने क्रिएट किया था, ठीक है, उसको चेक किया जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जो बैकअप है वो रीस्टोर हो चुका है, ठीक है, रिस्टोर कंप्लीट। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर टैप करना है, रिस्टोर now पर टैप करना है, ठीक है। आपको कभी भी स्किप नहीं करना है। फिर से आपको नेक्स्ट पर टैप करना है। अब दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो रिस्टोरिंग मीडिया, ठीक है, यानी हमारे जो व्हाट्सएप चैट्स हैं वो दोबारा से वापस आ रहे हैं, ठीक है, रिकवर हो रहे हैं। तो दोस्तों ये बिल्कुल जेन्युइन तरीका है व्हाट्सएप के deleted chat, message, photo, video को दोबारा से वापस लाने का, ठीक है। अगर गलती से कभी भी आपका चैट message डिलीट हो जाते हैं तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से डिलीटेड डेटा को रिकवर कर सकते हो, लेकिन आपके पास बैकअप होना चाहिए, ठीक है। अगर डिलीट होने से पहले आपने बैकअप क्रिएट किया है, आपने बैकअप को ऑन करके रखा है, तभी दोस्तों आप डिलीटेड डेटा को रिकवर कर पाओगे, अन्यथा कभी भी आप रिकवर नहीं कर पाओगे। आप चाहे कुछ भी कर लो, कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो, कोई भी प्रोसेस फॉलो कर लो, अगर आपके पास डेटा का बैकअप नहीं है दोस्तों आप रिकवरी नहीं कर पाओगे, ठीक है। ये बिल्कुल जेन्युइन तरीका है, ठीक है, बिल्कुल रियल तरीका है। आप देखो सब कुछ वापस आ चुका है, ठीक है। आखिर आया क्यों? क्योंकि हमने बैकअप पहले लिया फिर जाकर डिलीट किया, ठीक है। अगर आपने बैकअप कभी भी नहीं किया है और आपका डिलीट हो गया है तो दोस्तों आप अपना डेटा भूल जाओ, आप अपने चैट message को भूल जाओ, रिकवरी कभी नहीं होगी, क्योंकि आपके फ़ोन में डेटा है ही नहीं, ठीक है, आपने कभी भी उसको सेव नहीं किया है, ठीक है, इसलिए आप उसको रिकवर नहीं कर सकते हो। आप देखो सब कुछ रिकवर हो चुका है। डिलीट करने से पहले आपने देखा था सब कुछ था, ठीक है, ये सब कुछ था, डिलीट हमने किया फिर उसको दोबारा से वापस रिकवर किया, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह व्हाट्सएप का चैट फीचर काम करता है, बैकअप फीचर काम करता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।